मेरे चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं इंग्लिश का tlm से कलेक्शन लेकर आई हूँ। ये class 1 के स्टूडेंट्स के लिए है, primary school के लिए। ये प्राइमरी क्लासेस के tlm से हैं। तो जो ये tlm है, इसे हम बच्चों के लिए ए बी सी डी सिखाने के बाद उनके लिए मैंने उनके सामने ये हमने फ्लैश कार्ड बनाया है, जो अपने हाथों से हमने बनाया है। ये हैंडमेड है, घर पे बना हुआ। तो इससे बच्चे क्या करेंगे, इससे बच्चों की प्रैक्टिस होगी। इसमें बच्चे दो तरह से इस tlm को काम में आ सकता है। एक तो होगा ये क्या कहते हैं, पहचानना किसी वर्ड्स को, किसी आ, मतलब किसी लेटर्स को पहचानना। तो एक तो ऐसे, और दूसरा बच्चे से जैसे ए, बच्चे इसमें से सर्च करेंगे ए कौन सा है, इससे बच्चों को लेटर्स भी पहचान होंगे ए, उसके बाद बी, फिर बच्चे इनमें से बी, बी को निकालेंगे और इसको बी, फिर सी, इस तरह से इसे ये लगाते जाएंगे साथ में। और एक यूज और आ सकता है, इसमें हम फाइव वॉवेल्स भी ढूंढने को कहेंगे तो बच्चे इसमें से फाइव वॉवेल्स ढूंढ के निकालेंगे। तो ये tlm काफ़ी यूजफुल है class 1 के स्टूडेंट्स के लिए। तो आपको मेरा ये tlm कैसा लगा, और ये काफ़ी मजबूत और टिकाऊ tlm है। इसे मैंने कार्डबोर्ड्स के ऊपर वाइट कलर के पेपर से इसे कवर करके फिर हमने इसे बनाया है। तो ये काफ़ी टिकाऊ और मजबूत है। मैंने इसे प्लेन पेपर पे लिखने पे एक या दो बार में यूज करने पे ख़राब हो जाता है, बट ये काफ़ी टिकाऊ tlm है। तो आपको मेरा ये tlm कैसा लगा। अब हमारा ये है नेक्स्ट tlm. ये है हमारा नेक्स्ट tlm। हम बच्चों को ए बी सी डी सिखाने के बाद फिर उन्हें हम स्मॉल लेटर भी सिखाते हैं, कैपिटल लेटर, स्मॉल लेटर। तो उसे मैंने इस तरह से बताया है, जो हमारा ये दोनों जो हमारा ये दोनों tlm से बच्चों के लिए एक गेम की तरह है। बच्चे इसके साथ एक गेम की तरह खेलेंगे तो बच्चों के लिए काफ़ी ये मज़ेदार tlm से एक टास्क है बच्चों के लिए। ये बच्चों को टास्क लेना काफ़ी पसंद है, उसको पूरा करना। तो बच्चों को ए बी सी डी सीखने के बाद इससे क्या होता है कि बच्चे हम बच्चे जिन्हें जिन बच्चों को ये ग्रुप में खेलते हैं और जिन जो बच्चों को नहीं आता साथ साथ में वो भी सीख जाते हैं। ये काफ़ी कन्फ्यूजन भरा है। तो इसमें क्या होगा, इसे पेंसिल का शेप बनाना है, इस तरह से इसके एक शेप बनाने हैं। तो इसमें कैपिटल लेटर होगा और इसका जो दूसरा पार्ट है वो स्मॉल लेटर है। ये कैपिटल लेटर है और दूसरा पार्ट स्मॉल लेटर है। तो बच्चे इसे इस तरह से इसे सर्च करेंगे, जो बच्चों को काफ़ी मज़ेदार लगता है। कई बच्चे एक साथ इसे खेलते हैं। तो इससे क्या है, जिन बच्चों को नहीं आता साथ में वो भी इसे सीख जाते हैं। तो ये काफ़ी टाइम टेकिंग भी बच्चों के लिए है। इसे बच्चे काफ़ी देर तक इसमें बिजी रहते हैं और इसे पूरा ये ए से लेके जेड तक इसे बनाएंगे। इस तरह से ए से लेके जेड तक इसे बना लेंगे। तो बच्चे इसे आ, क्या कहते हैं, सीरीज वाइज पहले ए का, फिर बी का, फिर सी का, इस तरह से बनाते हैं। बच्चों के लिए काफ़ी मज़ेदार है। तो मैं अगर इसे एक साथ अभी बनाऊंगी तो ये काफ़ी टाइम टेकिंग हो जाएगा। तो मैं आपको अपना नेक्स्ट tlm दिखाती हूँ।
उसके बाद ये है मेरा नेक्स्ट tlm वॉवेल्स है, जो काफ़ी किफ़ायती, मतलब बहुत जल्दी बन गया। तो इसे क्लासरूम में इस तरह से हम इसे क्या कहते हैं, इसे हम टांग देंगे तो इसे बच्चे देख देख के इसे कैच करेंगे। तो मेरा ये एक नेक्स्ट tlm था, जो घर पे बच्चे कार्डबोर्ड्स बचे हुए थे छोटे छोटे टुकड़े, तो मैंने उनको इस तरह से इसे बना लिया। तो आप देख रहे हैं इसमें मैंने किसी भी पेज को कैसे भी लेके तो एक प्यारा सा tlm हमने बना लिया। तो कैसा लगा? उसके बाद फिर हमने एक चार्ट पेपर से ये वॉवेल्स बनाए हैं। तो इसे मैंने कुछ इस तरह से बनाया है वॉवेल्स याद करने के लिए। फाइव वॉवेल्स होते हैं। फिर अब हाँ, उसके बाद मेरा है ये नेक्स्ट tlm। ये काफ़ी इंटरेस्टिंग tlm है, ये काफ़ी मज़ेदार tlm है। बच्चों को क्या होता है, कुछ जैसे कैपिटल लेटर और स्मॉल लेटर लिखने में बच्चों को काफ़ी कन्फ्यूजन होता है। जैसे मैं आपको बता दूं, बी और डी में बच्चे कन्फ्यूज जाते हैं। तो क्या होता है, बी, इससे क्या होगा, बच्चे इसे अपना कन्फ्यूजन दूर करेंगे। हमने इसमें उन्हीं वर्ड्स को लिया जिससे बच्चे कन्फ्यूज जाते हैं। बच्चे क्या करते हैं, बी और डी उल्टा बनाते हैं और क्यू और पी उल्टा बनाते हैं। तो मैंने इसमें लिया है बी, बी ये कैपिटल लेटर, बच्चों को कैपिटल लेटर पहचान होता है, बट बी और डी स्मॉल लेटर में नहीं पहचान में आता। तो इसे इस तरह से इसे घुमाएंगे और जो इसे जिस जो इसका राइट वर्ड है, राइट लेटर है, जैसे बी, तो राइट लेटर बी ये है, तो इसमें बच्चे इस तरह से इसे सेट कर लेंगे। तो ये उन्हें एक बच्चों को एक पॉइंट मिल जाता है, इसे हम गेम की तरह लेते हैं। तो अगर ये, ये बच्चे उल्टा करते हैं तो उनसे हम सिखाते भी हैं, तो बच्चों को ये कैच हो जाता है। जैसे डी, ये और डी। उसके बाद बच्चे पी, पी और क्यू भी काफ़ी कंफ्यूज होते हैं, तो इनके लिए हमने पी और क्यू भी रखा है। इसे हमने लाइन से नहीं लिख रखा है, आगे पीछे लिखा है पी और क्यू और ए, इन जो कन्फ्यूजन होता है। और मैंने कुछ इसमें एक्स्ट्रा भी डाल रखे हैं जिससे बच्चों को कंफ्यूज करने के लिए कुछ इस मैंने इस, इसमें एक्स्ट्रा लेटर्स डाल रखे हैं, स्मॉल लेटर्स। तो ये मेरा tlm काफ़ी अच्छा है। इसे बनाते कैसे हैं, इसके लिए आप मेरे चैनल को विजिट कर सकते हैं, वहाँ पे आपको ये मेरे tlm से मिल जाएगा कि हम इसे बनाए कैसे हैं, हम इसे बनाएंगे कैसे। तो आपको मेरा ये tlm कैसा लगा? उसके बाद है हमारा ये नेक्स्ट tlm, ये class 1 से लेके और फाइव तक के बच्चों के लिए भी है। बच्चों को इसमें पढ़ना सिखाते हैं। तो ये काफ़ी मैंने इंटरेस्टिंग तरीके से बनाया है। जैसे हमने एक ये लिया तो P A D pad, M A D mad, S A D sad. ये हमने एक कागज़ को आप देख सकते हैं, मैंने इसे सादे कार्ड यूज करके बनाया है, सादे के कार्ड से बनाया है। तो इससे बच्चे सीख सकते हैं। और इससे बच्चे काफ़ी मैंने इंटरेस्टिंग तरीके से बनाया है, जो इसे ये मूव करता है तो बच्चों को ये अच्छा लगता है। इस tlm को बनाने का मेन मोटिव ये है मेरा, और इससे बच्चों को इसका मीनिंग भी हम सिखा सकते हैं। आप ये देख सकते हैं, जैसे C A T cat, R A T rat, M A T mat, इस तरह से हमने कई सारे बनाए। तो आपको मेरा ये tlm कैसे लगे?
उसके बाद उसके बाद मेरा ये सबसे बेस्ट tlm ये है। इसमें हम बच्चों को जब सिखाते हैं, ये क्लास थ्री फोर फाइव के बच्चों के लिए है, तो जब हम इन्हें I N G form हम सिखाते हैं पढ़ना, उन्हें हम बोलना सिखाते हैं, प्रोनाउंस कैसे करते हैं, तो ये काफ़ी इंटरेस्टिंग है। जैसे वेट का I N G लगाएंगे तो वेटिंग, लुक पे I N G लगाएंगे तो लुकिंग, कुक पे I N G लगाएंगे तो कुकिंग, गो पे I N G लगाएंगे तो गोइंग। तो इस तरह से मैंने इसे कार्डबोर्ड की हेल्प से ही बनाया है और ये चार्ट पेपर से इसे कवर करके, तो इसे ब, इसे सॉरी इसे बनाने का मेरा जो ये वीडियो है वो भी चैनल पे अवेलेबल है, आप विजिट करके आप इसे देख सकते हैं। काफ़ी इंटरेस्टिंग tlm है ये। उसके बाद ये है वॉवेल्स। इसे मैंने इंटरेस्टिंग तरीके से बनाया क्लासरूम में, क्योंकि अलग-अलग क्लासरूम में अलग-अलग वॉवेल्स के आ, मैंने ये बना रखे हैं। कभी क्या कहते हैं ये हमारे ख़राब भी होते रहते हैं, तो हम एक अलग तरीके से वो आ, एक ही tlms को बार बार बना के बच्चों को सिखाते हैं अलग-अलग क्लास में। तो क्या होता है वो क्या होता है कि एक ही tlms को मैं कई तरीके से भी बनाती हूँ, इससे बच्चों को अलग-अलग तरीके से देखेंगे तो उन्हें इंटरेस्ट लगेगा और इससे पढ़ाई करेंगे। उसके बाद हमने सिंगुलर और प्लूरल बनाया है, जैसे डे, पहले तो इसे हम इस तरह से रखेंगे, उसके बाद बताएंगे कि डे और डे को जब इसमें यस लगाएंगे तो ये डेज प्लूरल हो जाएगा। अभी बॉय है सिंगुलर है, जब इसमें यस लगाएंगे तो ये प्लूरल हो जाएगा। इस तरह से क्लास है, हर जगह हम बताएंगे कि हर जगह यस नहीं लगता, ई एस लगा के भी हम प्लूरल बनाते हैं। तो इस तरह से हमने यहाँ पे दोनों लिया हुआ है। तो आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा, ये tlms कैसा लगा। उसके बाद नेक्स्ट है अपोजिट वर्ड। मैंने उसे इस तरह से बनाया, जैसे हॉट का कोल्ड, नाइट का डे, नेवर का ऑलवेज। मैंने इसमें उन वर्ड्स को लिया है जो मैक्सिमम यूज होते हैं बराबर, तो इनसे उन बच्चों को वर्ड अपोजिट आ जाएगा। लेस का मोर, मेल का फीमेल। तो मेरा ये tlm कैसा लगा। उसके बाद ये नेक्स्ट है tlm. इसे मैंने बच्चों के लिए, बच्चों को पढ़ाने पढ़ाई में इंटरेस्ट जगाने के लिए मैंने इस तरह से ये tlm बनाया, जैसे C H A I R chair, chair means कुर्सी। फिर हम इन्हें सी को हटा देंगे तो फिर हो जाएगा H A I R hair, hair means हम बाल, और फिर A I R air, air means हवा। तो इस तरह से बच्चों को हम तीन वर्ड मीनिंग्स सिखा सकते हैं और ये उनके लिए इंटरेस्टिंग है। ये हम मोटिव है कि इससे बच्चों को मीनिंग सिखाए, तो इससे हम तीन मीनिंग सिखा सकते हैं बच्चों को। तो इस तरह से बनाने का मेरा ये tlm पर्पस था। उसके बाद इसी तरह सेम ये भी है स्टेबल का, स्टेबल का, फिर उसके बाद ये टेबल, फिर एबल। तो इससे बच्चों को इसका वर्ड मीनिंग भी सीखते हैं और इसमें बच्चों को ऐसे tlm से इंटरेस्ट भी जगता है। तो ये काफ़ी अच्छा है बच्चों के लिए tlm। तो आपको हमारे tlms कैसे लगे आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और मेरे tlms मोस्टली बहुत कम, क्या कहते हैं, बहुत कम खर्च में बन के रेडी हो जाते हैं। तो आपको मेरे tlms कैसे लगे और सबसे बेस्ट tlm कौन सा था आप वीडियो को देखते यहाँ तक पहुँच गए तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और साथ में कमेंट्स में बताइएगा कि आप किस तरह से हमारे वीडियो को देख रहे हैं। आज का सबसे अच्छा tlm कौन सा लगा आपको, सबसे सबसे अधिक यूजफुल कौन से tlm थे आज के, तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और मेरे tlm आपके लिए कितने हेल्पफुल होते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।